हलो फ्रेंज मेरे चैनल गो टू क्रियेशन में आपका स्वागत है आज हम एक नए तरह का डोर्मेट बनाना सिखेंगे ये बहुत ही आसान डोर्मेट है और बहुत ही जल्दी बन जाता है आप चाहे तो इसे थाली कवर, पूजा आसन, डोर्मेट या फिर टेबल कवर कुछ भी बना सकते हैं, ये दिखने में काफी सुन्दर लगता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है इसे मैंने चालिस फंदों में बनाया हुआ है यहां पर मैंने चार सलाई की उल्टी रो निकाली हुई है और दो सलाई की मैंने जाली निकाली हुई है और यहां पर मैंने दो- गए लगायी हुई है और एक यहां पे मैंने यह पर गोले में पूरी एक में जाली निकाला हुआ है यह बहुत ही आसान डॉमेट है और बहुत ही जल्दी तो उसके लिए आपको मोटी सलाई 8 नमबर या 7 नमबर की सलाई यूज करिए आप तो चलिए मैं इसे आपको 20 फंदों में और 7 फंदों में जालर बनाऊंगी तो चलिए हम फंदा डालना सुन करते हैं क्या करेंगे सबसे पहले एक सलाई पैसे नॉट लगा लेंगी और देखे फंदा हम कैसे डालते हैं फंदा डालने का वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है आप से चेक कर सकते हैं यह देखे हमारे यह तीन फंदे डल चुके हैं कि चार पांच छै साथ आठ नौ दस ग्यार पार तेर चौद पंद्र सोल सत्र अठार उन्नीस बीस यह बीस फंदे हमारे डोर्मिट के लिए है यह और हम साथ फंदे अब हम अपना जालर के लिए बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छै साथ यह साथ फंदे हमने अपने जालर के लिए बनाए हुए हैं तो चलिए हम अपना डोर्मिट बनाना सुरू करते हैं यह हमारे 27 फंदे डल चुके हैं 20 फंदे में हम अपना डोर्मिट बनाएंगे और एक फंदे में जाली और छै फंदे में हम जालर बनाएंगे और बड़ा वाला डोर्मिट मैंने 40 फंदे में बनाया हुआ है एसी तरीके से आप बढ़ा चोटा अब जितना भी आप के जोड़े से आप बना सकते हैं कोई भी डॉर्मिट तो सबसे पहले हम इसको हम एक सलाई पुरा ऐसे हम साधा उतार लेंगे एक सलाई पूरा हम एसे सिंपल सा से बून लेंगे अपना उस साइड से हम अपना डिजाइन डालना सुरू करेंगे इसको हम ऐसे पूरा बून लेंगे अपना एक सलाई अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरी नए नए वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके और फ्रेंड मेरे आप वीडियो को लाइक करें, लाइक करना आप भूल जाते हैं, यह बहुत ही आसान डोर्मेट है और बहुत ही अच्छे से जल्दी से बन जाता है, आप इसे थाल पोस के जगह भी यूच कर सकते हैं, यह बहुत ही सुन्दर लगता है थाल पोस में, इसे हम पूरा लाश तक बून लेंगे, एक सलाई हम पूरा बून लेंगे, एक सलाई हमारा बन के तयार हो गया, अब देखिए हम यहां से अपना डिजाइन डालना सुरू कर करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले फंदे को उतार लेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे, और यहां पर देखिए, 6 फंदा हमें उल्टा बूनना है, दो हो गया, 3, 4, 5, 6, यह देखिए हमें 6 फंदा हमारे उल्टे बन गए, अब देखिए यहां पर हमें इस फंदे पर 7 पर हमें जाली बनाना है, तो जाली के लिए क्या करेंगे, फंदा आगे ही रखेंगे, और इसको हमें ऐसे करके देखिए, यह देखिए हमें, यहां पर एक हमें जाली भी बना और एक हमारा फंदा भी बढ़ गया, यहां पर हमारा, अब इसके बार, पट्टी क अपने तरफ करना हैं यहां पर complaint हमें उल्टा बुनना है छ रिवे देखें यह हुं अब यह पूरा लाश्ट तक हमें उल्टा बुनलेना है ऐसे लाश्ट में आकर human दोपंदा छोडंना से हर सलाई पर हमें दोपंदा छोड़ते जाना है कि अनुए फोट जोज़ए आकार घटा If i just है हज़िए हमारा यह दो फंदा यहां पर हमारा चुट गया और न उनको उस दिसा में गुमा कर अमें इस दिसा में आ जाना है और उलटे में हमें कुछ भी नहीं करना है complètement हमें सिधी वाले पट्टी में करना है और इस दिसा में हमें पुरा अपने बिजाइन को उल्टा ही बुनना है अब देखिए यह हम सिधी वाले पट्टी पे हम आ गए है और यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है यह पहला फंदा हमें उतार लेना है और उनको अपने साइट कर लेना है यहाँ पहला फंदा हम उतारते हैं यहाँ ताकि हमें यह सिधी लाइन अच्छे से बन जाए हमारी और यहां पे हमें 6 फंदा उल्टा बनाना है, 2 हो गया, यह 3 हुआ, 4, 5, 6, यह हमारे जालर बन रहे हैं, यहां पे हमारे जालर बन रहे हैं, अब देखिए यहां पे हमारा एक फंदा बढ़ा हुआ था, जो हमने जाली में बढ़ाया हुआ था, इसे हमें सीधा बुनना है, तो सी पिछे करके यह एक फंदा हमें सीधा बुन लेना है और यह देखे यहां पर एक सीधी लाइन आई है यह सीधी लाइन पर हमें यहां पर जाली बनाना है तो जाली बनाने के लिए हम क्या करेंगे उनको अपने तरफ करेंगे और यहां पर एक ऐसे सीधा बुन लेंगे ताकि ह जली भी बन जाए और हमारा एक फंधा बढ़ा हुआ उसे हम अपना सीधा बंदेगे और ये हमारी छे जो फंदे हैं ये उल्टे ही बनेंगे अब देखें अब यहां पर देखिए अब हमें यहां पर यहां पर जाली बनाना है जैसे मैंने आपको बड़ा वाले डोर में बता दो फंदों से हमारा एक यहां फंदा भी घटेगा और एक फंदा हमारा बढ़ भी जाएगा तो देखिए यह देखिए ऐसे करके पहले हम उनको अपने आगे कर लेंगे और दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे यह देखिए यहां से हम हमारा एक फंदा बढ़ेगा भी और एक फंदा घटेगा हमारा उतना कह उतना फंदा रहेगा नहीं घटेगा इसी तरह हमें ये पूरे फंदों पर ऐसे ही करना है उनको अपनी तरफ करना है और दो का हमें एक करना है ये हमारी जाली भी बन रही है और एक फंदा हमारा घट भी रहा है और एक बढ़ भी रहा है बढ़ नहीं रहा है उसी में घटी रहा है देखे उनको अपने आगे करना है और ये दोनों फंदे को हमें एक करना है इसी तरह हमारा न फंदा बढ़ेगा हमारा फंदा उतने कर नहीं रहेगा उनको आगे करना है और ये दो फंदों को हमें एक करना है ये देखे उनको आगे टायट है तो आप इसको यहां से ऐसे करके ऐसे लूज कर के फिर इसके बाद ऐसे करके ऐसे कर सकते हैं इसी हैं थोड़ी हो सकती है थोड़ा आपको अराम अराम से करना होगा कि इसे करना है निजी है यह अएaying कछ आसे कर के बाद है यहां देखिए यह आइसे करके अपने तरफ करना है और थो फंदों सक अगर्षय कर सकते हैं लूच करने के बाद ऐसे करके आप ऐसे करके जाली बना ले और यहां पर आकर हमें दो फंदा छोड़ना है और हमारे पट्टी उस साइड है तो हमें इस साइड घूम जाना है और इस साइड हमें कुछ भी नहीं करना है इधर हमें पुरा उल्टा बुलना है इधर हमें पुरा उल्टा ब यह देखे दो फंदों में यह हमारी जाली बन के तयार हो रही है एक आगे की सलाई दो सलाईों में आगे का सलाई हमने बुना है और एक की पीछे का सलाई बुना है तो यह दो फंदों दो सलाईों में हमारी एक जाली तयार हो रही है एक डिजाइन पुरी ऐसे करके हमें पु यह देखिए, यह देखिए हमारी यह जाली बन के तैयार हो गई है, इसी तरह हमें पूरी जाली बनाने है, अब देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले यह फंदा उतारेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे, और यहाँ पे हमें 6 फंदा, उल्टा बुर्णना है, 2, 3, 4, 5, 6, अब यह हमारे बढ़े हुए फंदे हैं इसको हम सीधा बुनना है हमें देखें एक डो अब देखिये यह हमारा यह यह जाली है सीधीय लाइन वाली इसी पर हमें जाली बनाना है तो उनको अपनी तरफ करके यहाँ पे हमें एक जाली बना लेना है यहाँ का डिजाइन फ्रेंस अलग चलता है और यहाँ का अलग चलता है इससे कोई मतलब नहीं है यह अलग जालर हमारे बन रहे है और यह वाला डिजाइन हमारे अलग बन रहे है अब देखिए अब हमें क्या करना है उनको अपने तरफ करके यहाँ पे चार सलाई हमें उल्टा बुनना है यह देखे चार सलाई जैसे हमारा एक सलाई यह बन रहा है फ्रेंज्स आप पूरी वीडियो देखा करें मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाने की कोशिस करती हूँ यह देखे यहाँ पे चार सलाई पूरे उल्टे बनेंगे यह देखे यहाँ पे हमें दो फंदे छोड़ते जाना है यह देखे पहले सलाई पे दो फंदा दूसरी सलाई पे यह तीस्वे सलाई पे छोड़ा है हमने और उनको उधर बिसामे करके इस साइड आ जाना है और इस साइड हमें कुछ भी ने करना है ये पूरा हमें उल्टा बुरना है ये दिखी ये हमारी दूसरी सलाई उल्टे की ये देखे अपने साइड वाले दिसा में हम आ गए है अब देखे यहां पर क्या करना है सबसे पहले फंदे को उताजना है और उनको अपनी तरफ करना है और यहां पर हमें छे फंदा उल्टा बनाना है ENGRA तक जो हमारा अइन सब्सक्राइब हुआ है एक और यह तीन आज़ी सब्सक्राइब हाल तो दो सलाई उल्टा निकालना है देखिए यह पूरा हमें उल्टा निकालना है यह देखिए यहाँ पर हमारा हो गया अब इस दिसा में आ जाना है और इस दिसा में भी हमें एक सलाई उल्टा बनाना है हमें पुरे दिजाइन के बाद चार सलाई उल्टा बनाना है पुरा यह देखे यहाँ पर देखे कुछ ऐसा दिखेगा हमारा यह डिजाइन यह देखे हमारा यहाँ पर दो लाइने उल्टी की बन गई है अब हम क्या करेंगे सबसे पहले क्या करना है हमको फंदक उतारना है और उनको अपने तरफ करना है और यह 6 फंदे जो हमें हमारे हैं चार पांच ये छे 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 फंदे हमें उल्टा बनाना है अब हमारी ये बढ़े हुए फंदे हैं इसे हमें इपना सीधा बुन लेंगे और यहां पे हमें एक यहां पे एक से जाली निकालना है जाली बनाने के क्या करेंगे उनको अपनी तरफ करके यहां पे हमें जाली निकालना है और यह देखिए अब हमें यहां पे ऐसा वाला जाली बनाना है तो हम जाली बनाने के क्या करेंगे सबसे पहले उनको अपनी और यहां पर हमारा फंदा एक यहां से बढ़ेगा भी नहीं और एक फंदा घटेगा बढ़ेगा दोनों अपना करना है उसी में यह देखिए फंदे को पने तरफ करना है और दो फंदे को हमें एक करना है ताकि हमारा फंदा उतना ही को उतना ही रहे और बढ़े भी नहीं यह पहले अपनी तरफ करना है यहां पे हमें यहां पे हमें दो फंदा छोड़ देना है लास्ट में आकर और इस दिशा में आ जाना है अज दिशा में कुछ भी ने करना है में पुरा उल्टा बुनना है अजा है यह देखे इतिसा में अभी हमारी 6 लाइने कंप्लीट नहीं हुई है 6 लाइने कंप्लीट होने पर 7 लाइन पर हमें यहाँ पर जालार का कटिंग करना है तो अभी हमें पूरा एसे बुनना है सबसे पहले फंदा उतार लेना है उनको अपने तरफ करके ये 6 फंदा हमें उल्टा बुनना है 4, 5, 6 अब यो हमारे बढ़े हुए फंदे हैं इसे हम सिधा बुन लेंगे 1, 2, 3, 4, 5 अब हमारा एक फंदा बढ़ेगा तो हमारा 6 फंदे हो जाएंगे इसके बाद हमें उस वाले सलाई पर हमें उल्टा बुनना है और यहाँ पर हमें यह पूरा उल्टा बुनना है और लाश्ट में हमें 2 फंदा छोड़ देना है यह देखे यहाँ पर हमें लाश्ट में 2 फंदा छोड़ देना है और इसके बाद इधर घूमाना है 4 सलाई हमें उल्टा बनाना है जैसे हमने आगे बताया था आपको कि चार सलाई हमें उल्टा बुना है अब देखिए हमारी यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पांच छै यह हमारी छै लाइने पुरी कंपलीट हो गई है यह फंदा से लेकर यहाँ पर हमारे यहाँ पे छै फंदे भी बढ़े हुए हो गए हैं एक दो तीन चार पांच छै अब हम क्या करेंगे अब फ्रेंज ध्यान से देखिए आप इसको हमें घटाना है यहाँ पे हमें जालर की कटिंग करनी है तो इसके लिए देखिए हम क्या करेंगे सबसे पहले यह फंदो का एक करेंगे जैसे घटाते हैं और इसको सलाई पर चढ़ा लेंगे यह हमारा एक फंदा घट गया यह देखिए यह हमारा दूसरा फंदा घट गया यह देखिए यहाँ पे हमें तीसरा फंदा घटा लियें सलाई पर डाल लियें दो फंदों का एक करना है और इसको इस सलाई पर इसे डाल लेना है और यहां पर हमें 6 फंदे पुरे घटा लेने हैं अपने यह देखिए यह हमारे यहां पर 6 फंदे घट गए हैं अब जो हमारे यह 6 फंदे बढ़े हुए हैं इसे हम उल्टा बना लेंगे देखिए 2, 3, 4, 5 और ये 6 जितने हमारे बढ़े हुए फंदे थे सब हमें पूरा घट गए हमारे और इस जाली पर हमें इस चैन पर जो गया है इस पर हमें अपना जाली बनाना है तो जाली बनाने के लिए देखिए हमें यह देखिए हम जाली बना लिए और यहां पर हमें यह चार सलाई तुबन ना है और लास्ट में आकर हमें दो की संख्या में छोड़ना है यहां पर हमें दो की संख्या में छोड़ना है उनको इधर घूम जाना है इधर हमें पुरा उल्टा बुन लेना है कि यह देखिए हमें सीधी वाले लाइन पर हम आ गया है अब देखिए सबसे पहले उनको अपने तरफ कर लेंगे और उनको अपने रजब करने के बाद देखिए दो तीन चार पांच च्छे और यह हमारा बढ़ा गुआ फंदा है इसे हम सीधा बुनेंगे यह देखिए अब यहां पे हमें एक जाली निकालेंगे तो उनको अपने तरफ करके यहा उनको अपनी तरफ करना करना है यह दो का हमें जाली बना लेना आज नार कर फेसे तरह अपना कली कंप्लीट कर लेना है ये देखे, मैं आपको पूरी एक कली कम्प्लीट करके दिखा रहे हूँ और दूसरा कलर कैसे लगाते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी फ्रेंज साब पूरी लाश्ट तक वीडियो आप देखें तभी आपको ये डॉरमिट अच्छे से समझ में आएगा ये पूरी सलाई हमें उल्टा बुन लेना है ये देखें हम सामने वाले दिखा में आ गया है तो पहला फंदा हम उतार लेंगे और उनको अपनी तरफ कर लेंगे और इसे हमें छै फंदा उल्टा बुनना है 3, 4, 5, 6 और ये हमारे बढ़े हुए फंदे हैं तो इसको हम एक, दो दो फंदे हमारे बढ़े हुए थे अब यहाँ पे हमें एक जाली निकाल दी है ये देखिए आब देखिए अब इसको हमें पुरा उल्टा बुन लेना है एक, दो तो अब यहां पर हमें दो फंदा छोड़ देना है यहां पर लाश्ट में इस तरफ घूम जाना है इस तरफ हमें पुरा उल्टा बुन लेना है इसी तरह आप 40 फंदों में भी बनाईए 40 फंदों में बहुत भी बड़ा डोर्मिट बनके तयार होता है अगर आपको पूजा आसन बनाना है थाल पोस बनाना है कोई भी चीज बनाईए काफी बड़ा बनेगा मैंने आपको जालर जितना बड़े वाले में जालर बनाया था अपना उतने मही जालर आपको बताया है इस छोटे वाले में भी यह देखिए पहले फंदे को उतार लेंगे और उनकों पर दिरफ करेंगे और देखिए दो कि देखिए हमारा बढ़े वाले हैं यहां पर जाली बनेगा देखिए जाली बनाने के लिए उनको अपनी तरफ करके यहां पर हमें एक जाली बना लेंगे आप देखी यहांपे हमारा सब पुरा कमप्लीट हो चुका है तो यहांपे हम क्या करेंगे हाँ उनकोर करके यह सारा हम ऊल्टा बना लेंगे अब देखिए पूरी लाष्ट तक हम उल्टा सरे लाष्ट तक उल्टा बना doc i यह पूरी सलाई हम लाश्ट तक उटा बना लेंगे हमारी एक कली कंप्लीट हो गई है यह देखे यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया है अब यहां से हमें एक नया उन अपना लगाएंगे यहां से यही से हमें एक नया उन लगाएंगे यहां से हम नया कली अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं जट यहां से हमें नपना लेक उतास्टार्ट करने लिए है यहां से जाइ़ यहां से हमें आपनावे है यहाँ विया है कि यह देखिए इसे हमें पुरा हमें पुरा पुरा चार सलाई तक हमें चार लाइनी तक हमें पुरा उल्टा बूल देना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे उनको अपनी तरफ कर लेंगे और यहां पे तो हमें उल्टा बूलना ही है यह तीन चार पांच छे हमारा हो गया अब इधर हम घूमा देंगे अपना इसको यह हमारा बढ़ा हुआ अफंदा है एक दो तीन चार हमारा जाली यह जो हमारा जालर है हमारा जालर जैसे हम बना रहे हैं वैसे ही बनेगा इधर का भले अलग रहेगा इधर का हमारा अलग रहता है तो यहां पे हमें जाली बनाना है तो यह देखिए हमारी जाली बन गई इधर का हमें अलग ही बनाना है सेम है जालार अलग बन रहा है तो जालार हमें से आपने हिसाब से चलेगा जैसे आपने चल रहा है आपका इधर का देखिए आप इधर उल्टा बुनाना है आपको यह पूरा लाश्ट तक उल्टा बुन लेना है यह देखिए यहां पर एक सलाई उल्टा बुन चुका है तो इधर भी हमको बनाना है इधर इख फंदाक उतार लेंगे ताकि इसका गुलाई जो हो इसका बड़ा नहों पोल बड़ा नहों इधर भी हमें पूरा उल्टा बुन लेना है बड़ा बुन लेना है यह देखिए यह अपने सिधी लाइन पर आ गया है अब देखिए यहां पर यहां पर जालर के लिए एक दो तीन चार पांच अभी हमारा यह जालर कटिंग नहीं होगा तो ऐसे हमें फंदा उतार लेंगे और यहां पर हमें दो तीन चार पांच छे यह छे फंदा हमें उल्टा बनाना है इसके बाद हमें बढ़े हुए फंदे को सिधा बुन लेना है जितने हमारे बढ़े हुए फंदे हैं यह पूरा सीधे बन गए हमारे और यहां पर हमें यहां पर चैन पर हमें जाली निकालना है तो जाली के लिए हम यह देखे जाली हमारा बन गया अब हमें यहां पर पूरा उल्टा बनाना है अभी भी और लास्ट में आकर हमें यहां दो छोड़ना है यहां पर यह देखिए हमारा लाश्ट में यहां पर दो छोड़ गया अब इधर घूम जाएंगे यह देखिए हमारी यहां पर दो लाइने पुरी यह चार सलाई पुरे उल्टे की आएगी तो ऐसे हम अपना सुरुवात करेंगे अपना जैसे हम डोर्मेट का सुरुवात किये थे चार लाइन ने चार सलाई मैंने बताया था आपको उल्टा बनेगा तो ऐसे हमको यहां पर उल्टा बनाना है तो इसको भी हम पुरा उल्टा बुन लेंगे अभी पीछे में यह देखे हमारी चार सलाई दो हमें उल्टी की बन गई है इस पर हम चार सलाई उल्टा बनाए है और यहां पर हमारे यहां पर 6 लाइन बन गया है तो हम इसे यहां पर करेंगे तो कटिंग करने के लिए देखिक हम क्या करेंगे दो फंदों का एक करना है और एक फंदा हमें से चढ़ा कर इसको जालर बनाना है 2 हो गया यह देखिए 3 3, 4, 5, और यह 6, यह हमारे कटिंग हो गया जालर के, यह देखे, अब इसके बाद हमें, यह जो बढ़े हुए फंदे हैं, उसे 3, 4, 5, और यह 6, यह देखे, यहाँ पर, यहाँ पर देखे हमें, यहाँ पर जो सीधी लाइन है, इसी पर हमें जाली बनाना है, तो जाली के लिए हम फंदा को अपनी तरफ रखेंगे, और सीधेक से हमें, ऐसे करके, जाली बना लेना है, यहाँ पर एक फंदा हमारा बढ़ गया, अब देखिए, जैसे हम यहाँ पर यह वाला बनाये थे, उसी तरह हमें यहाँ भी बनाना है, हमारा दो फंदा पहले से यह कर चुटा हुआ है, अब यहाँ पर देखिये, पट्टी को अपनी तरफ करेंगे, और दो फंदो का हमें एक करते हुए, जाली बनाते जाना है, इसी तरह घु dopamine को देखिए हमारी दूसरी कली है, यह लास्ट में आकर हमें यहाँ पर दो फंदा छोड लेना हैं, यह बहुत ही आसान है बहुत ही जल्दी बन जाता है देखिए हमारा ही दो फंदा छोटा है अब देखिए यहां पर हमें जाली बना लेना है और इधर पूरा हमें इपना उल्टा बूल लेना है बनने के बाद हमारा देखिए कुछ ऐसा बनेगा यहां पर हर सलाई पर हम यहा बनाया हुआ है और इसके बाद हम यहां पर दो दो फंदे से छोड़ते जाएंगे और यहां पर जब 6 बन जाएगा तो हमें एक जाली का इसे कटिंग निकाल देना है जैसे मैंने यह बड़े वाले डोर्मिट में बनाया है तो चलिए मैं इसे आपको घटाना और डोर्मिट क कंप्लिट हो गया है तो इसे मैं अपना यहां पे पहले जानख बनाऊंगी तो जालर के लिए जैसे मैं आपको बताई थी दो दो फंदों का हमें एक करना है और सब्सक्राइग प्रशैँ कर लेना है कमоп्लीट करने के बाद और यह पूरी सालाई बोन लेना है बुलने के बाद इधर मैं आपको घटाना बताओंगी यहां से मैं आपको पूरा आस्ट तक यह सफेद वाले उन से बीन के मैं आपको दिखाती हूं यह देखिए बून के हम अपना लाश्ट पर आ गए हैं और यहाँ से हमें यहाँ पर उल्टे डिशा में हैं और यहाँ पर हम रेट कलर के फंदे से अब फंदा उतारना उतारेंगे देखिए फंदा कैसे उतारते हैं, दो फंदो का हमें एक करना है, इसे हम रेट कलर से उतारेंगे, ये देखिए, ऐसे करके दो फंदो का एक करना है, और इसको हम अपने सलाई पैसे चढ़ाते जाएंगे, इसी तरह हम पूरा फंदा को उतार लेंगे, ये देखिए, फंदा क उतारना ज्यादा टाइट भी ने उतारना है नहीं ज्यादा लूज उतारना है इसी तरह हम अपना पूरा दोर्मेट उतार लेंगे लाश वाले फंदे पर हमें देखिए ऐसे बढ़ा कर इसको हमें ऐसे करके कर लेना है और इसको यहां से ऐसे कट लगा लेना है ये देखिए ये डोलमिट हमारा उतर गया है इसे हमें अब इसको सिलाई लगाना है सिलाई के लिए हमें बड़ी वाली सुई और ये लाल वाले उनका इस्तमाल करेंगे दोल्मिट को सिलाई करने के लिए दोल्मिट को उल्टा करना होता है उल्टा करने के बाद इसको यहाँ पे यहाँ से हम जालर के पास से हमें यहाँ से सिलाई लगाना है यहाँ से स्टार्ट करना है और यहाँ से जालर से ऐसे करके यहाँ से हमें स्टार्ट करना है ऐसे करके हमें पूरा डॉर्मिट अपना सिल लेना है देखे डॉर्मिट में हमारी यहां पर सिलाई लग चुकी है और बिल्कुल पता भी नहीं चल रहा है कि सिलाई कहां लगी हुई है अगर आपको लगे कि यह बीच का होल बहुत बड़ा हुए तो इसको कम करने के लिए हम यहां पे ऐसे एक उसे तुमड़ा कच्चा करके यहां पे ऐसे करके इसको आसानी से ऐसे खीच कर आप इसको ओलक्र सकते हैं और यहां पर एक सुन्दर सा ऐसे फ्लावर बनाके इसको यहां पर इसे टाक दे ताकि आपका यह थाल पोस या तो फिर पूजा आसन कुछ भी हो दिखने में बहुत ही सुन्दर लगेगा और यह फूल का वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है इसे भी आप देख सक हाथ हैं यहा है दिन्हाट अग द्रिकां अच्छा लगा और को वीडियो को लाइक एक सा स्काइब करें souhaite अगर आपको मेरा थाल पोस और पूजा आसना च्छा लगा तो कमेंट करके जरूर बताएं और लाच तक वीडियो देखने के लिए थंक्यू झाल झाल